हलो एब्रिवान विल्कम एंड विल्कम बैक टो माई चैनल कैसे हैं आप सब आई होप कि सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे आज की वीडियो काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मीशू की जूलरी यह सारी ऑक्स सबसे पहले मेरे पास जो जूलरी रिसीव होई है वो है यह चलिए इसको ऑपेन करते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन सी जूलरी है और एक बात और आपको सारी जूलरी की प्राइज है ना वो आपको मेंशन करते रहोंगी तो आप देखते रहिएगा यह जूलरी जो है यह काफी light weighted है मतलब देखने में है भी लग रही है बट काफी जादा light weighted है और इसमें जो मतलब इसकी जो design है इसमें गन्नु दादा बने वे आप देख सकते हैं वाइट मोधी के साथ इसको फिनिस किया गया है काफी अच्छे से फिनिस वर्क है इसका बहुत खुबसूरत लग रहा है और मैं आपको इसको पहन कर भी देखाती हो कि यह कैसा लगता है पहनने के बाद जूल्री है पूरी तरह से की सब्सक्राइब कोई भी कलर नहीं है तो यह कोई भी ड्रेस के साथ चल सकता है आप इस चीज़ को ध्यान रखना कि कोई भी के साथ चल सकता है यह वाला यारिंग विसीब हैं इसका जो तुर्षूल का बना हुए डिजाइन और नीचे में गनु दादा का है कुछ इस तर कम है तो आपके यारिंग में मतलब दुखेगा भी नहीं जब अगर आप पीस को पहनते हो नो काफी ऐसा होता है कि हम लोग पहनते हैं कोई भी जुल्री और उसके बाद हमारे यह में इतनी दर्द होने लगते हैं क्योंकि उसकी हैबी हैवी पंस है तो यह चीज नहीं होने व इसका बजट भी बहुत जादा अच्छा है गाइस मतलब 200 के अंदर आप क्या ही मांग रहे हो और उसके बाद भी आपको इतना अच्छा लुक जब निकल रहा है तो मैंने भी इसको फर्स टाइम वेर किया और बहुत खुशूरत आया लोग मुझे यह जूल्री बहुत सेकेंड जूल्री जो मुझे रिसीव हुई है कुछ इस तरह का है और इस ऑक्सेडाइस जूल्री में मलर भी दिया हुआ है जो की काफी खुबसूरत है ब्लू एंड ग्रीन है अगर आप देखोगे तो आप ब्लू एंड ग्रीन है तो अब इसको ओपिन करते हैं यह सबसे अच्छी चीज मुझे इसमें लग रही है कि इतने भी जूल्री है अभी तो मैं दो ही खोली हूँ बट यह काफी ज्यादा लाइट वेटेड है चोटे-चोटे फ्लावर बने वह एंड फ्लावर के जो मीड पॉइंट है ना वहां पे मोती है कुछ एक में ब्लू है एक में पें के देखते हैं कि कैसा लगता है अब देख सकते हो मैं काड कितना प्यारा है ना बहुत जादा खूब सूर्य है मतलब अच्छे बजट में इस तरह से चांद का अकार दिया वा है और इसमें फिर से फ्लावर बने वह ग्रीन एंड ब्लू का कॉमिनेशन है इसको भी वेयर करके देखती हूं कैसा लगता है यह रिंग देखने में काफी ज्यादा है भी लुक आ रहा है बट इतना लाइट वेटेड है ना देख रहे हैं मतलब काफी ज्यादा लाइट वेटेड है जल्दी समिसू डाउनलोड करो और जल्दी ओडर करो भाई जल्दी जाओ इतना कुप्सूरत कुप्सूरत है मतलब मैं नहीं सोची थी लिटरली मैं नहीं सोची थी कि 200 में इतना अच्छा जूल्री नहीं देगा और सबसे इन्पॉर्टें मुझे लगा था कि आते के साथ वह तो डैमेज निकलेगा पर सक्ता ऐसा कुछ नहीं हुआ कोई भी मेरी जूल्री में डैमेज नहीं निकली है तो ईसमें ट्रस्टेड़ है अब हैं Jestरे मफें दोप्षण बेंगा करते हैं बकिन कैसी जूल्री कि है देखते हैं कि क्या है जो necklace है इसमें कुंदन उर क्या हुआ है देख सकते हो इसके कुंदन वर्क किया हुआ है और यह और यह long में जह लगता है कि मुझे जितनी जुरुली रिसीब हुए है वह लगता है सारे लाइट वेटेड ही है यहां पर रौंड सेप में डिजाइन दिया हुआ है यह फिनिस वर्क दे रहा है पूरा और यहां पर एक फ्लावर बना हुआ है जो कि इसमें भी कुंदन का वर्क है और यह लुक जैसा दिख रहा है आपको अगर इसकी मैं बात करूं तो यह देखने में है भी काफी ज़्यादा लग रहा है और यह भी लाइट वेट है तो यह बेयर करने में भी कोई दिकत नहीं आएगी विकाज कान में भी दर्द नहीं होने वाले अकलेस में था उसी तरह से यह रिंग में भी एक प्लावर दिया हुआ है और उसके बाद घुंगरू से इसे फिनिस किया गया है मतलब कम्प्लीट किया गया है सो गाइज मैं मतलब इसके लिए स्पीचलेस हूँ यह कितना खुबसूरत लग रहा है ना करें नैकलेस पहनने का तो आप सिर्फ यह रिं अगर मैं बात करूं तो स्पीचलेस हूं बड़ी एरिंग की बात करो ना मार्केट में एर सौसे स्टार्टिंग करते हैं बड़ी एरिंग की तो यहां पर आप देख सकते हो कि यह रिंग के साथ आपको नेकलेस भी दिया जा रहा है वह भी 200 के अंडर बहुत खुबसूरत ह है इसमें नो डाउट लेकिन फिर भी मुझे यारिंग ज्यादा अच्छा लग रहा है मैं अपना बता रही हूं मुझे कोड मिल गया तो मैं कोड सारा का मेंसन कर दूंगी आप वहां से चेक आट कर लेना नेक्स्ट जूल्री की मैं बात करूं तो यहां पर देख सकते हो अगर आपने नहीं देखा है वह वीडियो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जाकर वहां चेक कीजिए वह वीडियो काफी मज़ेदार भी है तो अभी मैं इसकी अगर बात करूं तो आप देख सकते हूं कलरफुल है अगर आप कोई फेस्टिवल हो हल्दी हो मेंध अगर मों रिपिटव हैं ऐसके साथ कोई बिश त्रास पॉडमार को मात अगर आप क्यां व आपके व ईसके साथ फांए ये मल्टी कट्रें में यह आ गया यह काफी खुबशूरत है और मैंब दो इसमें भी नीचे देख को इसमें गूंग्रू लगे भी हैं पहले आप खुबसूरत है ना मतलब पूरा एकदम कलर भी अच्छे से दिख रहा है एंड फीनिस जो है इसकी काफे अच्छे से कंप्लीट की गई है और नीचे घूंगरू है उसकी आवाज भी आती है चन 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 और इसके साथ यह है जो आपका यह रिंग है यह काफी छोटू सा है या जता है और एक दूर सब्सक्राइब फोट करों आप कर सकते अगर में इस यह इरिंग की बात करूं तो यह में जैसा कि इसके according इसका weight जादा है मतलब इसके size के according इसका weight जादा है यानि और भी जो भी जोल्री मैंने open की थी उसमें यह रिंग था वो काफी light था light weight का था लेकिन यह थोड़ी heavy है मतलब अपने size के recording तो यह लेकिन फिर भी यह बहुत खुबसूरत लगता है पहने के बाद बहुत खुबसूरत लुक है आप इसको प्लूटी कलर के कपड़ों के साथ इसको वेयर कर सकते हो किसी इतने सारे कलर है कि आपके कोई भी आपके कोई भी और फिट के साथ यह मैच हो सकता है लाज जूलरी जो मेरे पास है वह भी बहुत खुबसूरत है क्योंकि इसको अभी मैंने एक लुक के साथ कंप्लेट किया है तो उसको मैंने वेयर किया था वह भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप देख सकते हो कि यह देखने में भी काफी जादा है वी है लेकिन अगें यह काफी लाइट वेटेड है मैं इसके लिए तो एकदम से मैं सौक्ट थी जब इसको देखा था न मिश्रू पे तो मुझे लगा यह काफी जादा ह मुटी होगा लेकिन अगें काफी लाइट वेटेड और बहुत खुबसूरत है इसमें अधी कलर है इसमें औरेंज आन पिंक कॉमिनेशन आउए काफी खुबसूरत है और यह साड़ी के साथ ना बहुत खुबसूरत लगती है क्योंकि मैंने इसको साड़ी के साथ भी एक पर वेयर किया है और इसको इस तरह से भी मैंने वेयर किया है तो दोनों में यह काफी जादा खुबसूरत मुझे लगा था पुरे नेक को यह कभर कर तो यह चीज भी इसमें बहुत ज्यादा अच्छी है मतलब आगर कुछ डिफरेंट पेहने का मन किया तो आप इसको वेयर कर सकते हो और इसकी जो गुंगरू है वह भी छोटे-छोटे-छोटे-छोटे यहां पर पुड़ा कंप्लीट किया हुआ है इसका फीनिस वर्क जो है तो काफी जादा हलका है कुछ जादा ही हलका है बस एक मोटी के साथ इसको औरेंज के साथ कंप्लीट किया गया है मुझे लगता है कि इसमें और भी खुपसूरत यरिंग दिये सकता था अगर बात करूं तो इसके कोर्डिंग इस यरिंग में थोड़ा मार खागया लेकिन और बाइस मुझे अच्छा लगा है जुल्री बहुत अच्छा लगा एक जुल्री बात जितने जुल्री है ना वो मुझे 200 के उपर भी रेंज था लेकिन उसको जब मैंने अनलाइन पेमिंट किया ना तो उसके बाद वह कम हो गया था मतलब वह स्पेशल ओफर में चल रहा था अगर आपको भी 200 उपर दीख रहा है उसमें तो अगर आप उनलाइन पेमिंट करो गए तो वह मेठर से आपका प्राइज जो है वह कम हो जाता है यह मिसु में मतलब वीडियो काफी ज्यादा हेलफुल था और काफी ज्यादा मजा आया सो अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा चानल को सब्स्राइब कर लिजेगा यह बेल आइकन को भी दवा लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो ना सबसे पहले आप तक पहुचें, so फीर मिलती हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाबाई, लव यू